नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके लिए एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो गए हैं। दोस्तों, सरकार की तरफ से jandhan योजना को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने निकल कर आ रहा है। जैसे कि दोस्तों आपने नोटिफिकेशन में देखा, jandhan खातों में एक बार फिर से पैसों की वर्षा की जा रही है। 500-500 रुपये सरकार की तरफ से दी जा रहे हैं। दोस्तों, कौन सी सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं, राज्य सरकार की तरफ से या फिर केंद्र सरकार की तरफ से? अगर दोस्तों केंद्र सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं, यानी कि सभी राज्यों में दिए जा रहे होंगे। सबसे पहले हम आपको यही जानकारी इसमें बताएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको बताएंगे, जैसे आपने यहाँ पर देखा एक बार फिर से मिलना शुरू हो गए हैं 500-500 रुपये jandhan खातों में ट्रांसफ़र किए गए हैं। साथ ही दोस्तों इन महिलाओं को लाभ दिया जा रहा है। वे कौन सी महिलाएं हैं जिन्हें इस योजना के अंतर्गत लाभ दिया जा रहा है, और दोस्तों लाभ दिया जा रहा है डायरेक्ट लाभ दिया जा रहा है या फिर उनके खाते में ट्रांसफ़र किया जा रहा है, ये सभी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप जल्द से जल्द वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं और आपको सभी जानकारी डिटेल वाइज में बताते हैं। दोस्तों, सभी महिलाओं के खाते में 500-500 रुपये आ रहे हैं, यह तो 101% सत्य है और आगे भी आने वाले हैं सभी महिलाओं के खाते में। यदि आपके पास प्रधानमंत्री जनधन खाता है तो आपको यह 500-500 रुपये का लाभ मिलेगा। प्रधानमंत्री जनधन खाता योजना के अंतर्गत महिलाओं की संख्या 43 करोड़ 4 लाख से अधिक है। जो महिलाएं अपना नया खाता इस योजना के अंतर्गत खुलवा रही हैं, उनको देखते हुए इस आंकड़ों की संख्या चवालीस दोस्तों चवालीस करोड़ के आसपास हो गई है। यह तो आप सभी लोग जानते ही होंगे, सरकार की तरफ से महिलाओं को 3 महीने तक 500-500 रुपये दिए गए हैं और यह सभी महिलाओं का पैसा केंद्र सरकार ने डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफ़र किया है। सरकार की तरफ से इस योजना के अंतर्गत करोड़ों रुपया खर्च किया गया है, किया गया था, लेकिन अब, अब की बार केंद्र सरकार की तरफ से नहीं बल्कि दोस्तों राज्य सरकार की तरफ से सभी महिलाओं के खाते में 500-500 रुपये ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, आप यहाँ यह भी जान लीजिए, सरकार यह पैसा किन किन व्यक्तियों को दे रही है। श्रमिक किसान, दोस्तों जो श्रमिक व्यक्ति एक तो उन्हें दे रही है, किसान, मजदूर, रेड़ा रिक्शा चलाने वाले व्यक्ति, सब्जी बेचने वाले, चाय बेचने वाले, मेहनत मजदूरी करने वाले, इन सभी व्यक्तियों को बैंक खाते में सरकार द्वारा पेंशन, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, पैसा भेजा जा रहा है। अब दोस्तों आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं, अगर इन व्यक्तियों का jandhan khata, यानी कि अगर इन व्यक्तियों का jandhan yojana के अंतर्गत खाता है तो इन्हें इस योजना का लाभ मिल रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। यदि आपका यह श्रमिक कार्ड, आपने अपना श्रमिक कार्ड बनवा लिया है और आपका यह श्रमिक कार्ड jandhan yojana के खाते से लिंक है, तो फिर पैसा सरकार आपके खाते में ट्रांसफ़र कर देगी। दोस्तों बैकग्राउंड वॉइस के लिए हम आपसे माफ़ी चाहेंगे। अब आप यहाँ समझ ही चुके होंगे कि इस बार केंद्र सरकार पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर रही है, यह सारा का सारा पैसा राज्य सरकार इन व्यक्तियों को दे रही है जिन लोगों के पास श्रमिक कार्ड है और उन्होंने अपना श्रमिक कार्ड प्रधानमंत्री जनधन योजना के खाते से लिंक नहीं कराया है, तो उन्हें जल्द से जल्द यह कार्य पूरा करा लेना है। अगर वह यह काम करा लेते हैं तो फिर उन्हें 500-500 रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे, उनके jandhan खाते में ट्रांसफ़र किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा सभी श्रमिकों के खाते में पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है। जिन व्यक्तियों का यह श्रमिक कार्ड jandhan yojana के खाते से लिंक है उन्हें लाभ मिल रहा है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है और आप हमसे पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिले और, और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।